हेलो दोस्तों, एक बार पुनः स्वागत है हमारे अपने YouTube channel Narayan Sir Classes पर। आज के वीडियो में class 12 biology के chap 2 के जितने भी important question बनते हैं, जो कि हर एक वर्ष एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, पूछे जाने की इनकी संभावनाएं प्रबल होती है, इन क्वेश्चनों पर हम डिस्कशन करेंगे। आपको वीडियो में एंड तक बने रहना है और इसी तरह के क्वेश्चन आप लोगों को हम प्रोवाइड करते रहेंगे। और यहाँ से हमने शुरुआत कर दिया है और क्लास 12 में यदि आपको मैक्सिमम मार्क पाना है तो इन क्वेश्चनों को ज़रूर देखिएगा और ज़रूर इन क्वेश्चनों को तैयारी कीजिएगा, क्योंकि ये सभी क्वेश्चन बहुत ही सिलेक्टेड है, बहुत ही इम्पोर्टेंट है। एक छोटे से स्टेटमेंट से हम आज के वीडियो की शुरुआत करेंगे। सूरज की तरह वही चमकता है जो सूरज को जगाता है। बिल्कुल आप लोगों को यही काम करना है और सूर्योदय से पहले जागना है और सुबह के समय पढ़ाई जरूर करना है। आज हम इस प्रश्न पे डिस्कशन कर रहे हैं। इस प्रश्न को आप तैयार करेंगे तो बिल्कुल इस चैप्टर में जितने भी तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं आप सभी तरह के क्वेश्चन का आंसर दे पाएंगे। पहला क्वेश्चन है, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे क्या है, तो एक प्रारूपी पुष्प का सचित्र वर्णन कीजिए। भाई हमने क्लास में भी बता रखा है और यदि आपने वह वीडियो नहीं देखा है तो आई बटन में उसका लिंक मिल जाएगा, उसे ज़रूर देखिएगा। फिर सेकेंड क्वेश्चन है, परागण क्या है, स्वपरागण तथा परपरागण को समझाइए। तीसरा क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा, नर युग्मकोद्भिद के विकास को समझाइए। और चौथा क्वेश्चन है, नर तथा मादा युग्मकोद्भिद में अंतर लिखिए। इसी के साथ पांचवा क्वेश्चन आप लोग जरूर देखिएगा, पुष्पीय पौधों में निषेचन को समझाइए। भाई जो पुष्पीय पौधे होते हैं उसमें दोहरा निषेचन होता है और जिसको कि हमने बता रखा है, और यदि आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है या आई बटन में लिंक है, जरूर देखिएगा। छठा क्वेश्चन, द्विनिषेचन को विस्तार पूर्वक समझाइए। हाँ, द्विनिषेचन, इसी की तो बात हम कर रहे थे, दोहरा निषेचन। आगे अगला क्वेश्चन हम देखेंगे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 7, निम्नलिखित पर टिप्पणी लिखिए। हाँ, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आपको करना ही है। बीवीआई ए नंबर पे है असंग जनता क्या है, इसको इंग्लिश में बोला जाता है एपोमिक्सिस। बी नंबर पे बहुभ्रूणता, इस पर जो है टिप्पणी लिखना है, पॉलीएम्ब्रियोनी इसको हम बोलेंगे इंग्लिश में। सी नंबर पे अनिषेक जनन यानी कि पार्थिनोजेनेसिस बोला जाएगा इसको इंग्लिश में। और डी नंबर पे आता है अनिषेक फलन यानी कि पार्थिनोकार्पी। भाई हमने यहाँ पे इंग्लिश क्यों लिख रखा है, क्योंकि आपको हिंदी में ना दे करके इंग्लिश में भी दे दिया रहता है, तो आपको इसको भी ध्यान में रखना जरूरी है।
यदि आप इतना क्वेश्चन तैयार करते हैं तो इस चैप्टर के यानी कि बायोलॉजी के दूसरे चैप्टर जो है pushpi padpo me laingik janan पूर्णतः आपका तैयार हो जाएगा और इससे यहीं से क्वेश्चन पूछा जाएगा। आप ज़रूर देखिएगा इन क्वेश्चनों को और ये क्वेश्चन बहुत ही इम्पोर्टेंट है और आपको बहुत ही मदद करेगा बोर्ड एग्जामिनेशन में। आपको तैयार कर लेना है, आपकी तैयारी में बहुत अधिक मदद करेगा। और कैसा लगा ये क्वेश्चन ज़रूर कमेंट के माध्यम से बताइएगा। और इसी तरह के हर एक चैप्टर के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन का वीडियो हम आपके सामने प्रस्तुत करेंगे। आप चैनल पर बने रहिएगा और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और इसे मित्रों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thanks for watching. जुड़े रहे Narayan Sir Classes के साथ। जय हिंद।